बताना चाहूँगा shipping corporation of India का विनिवेश में तेजी आई है और जो रेगुलेटरी अप्रूवल्स हैं वो उम्मीद की जा रही है कि नवंबर के दूसरे हफ्ते में मिल सकते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के पास जो मीटिंग है, जो जो सुनवाई डीमर्जर के लिए होनी है वो दूसरे हफ्ते में उम्मीद की जा रही है कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स दूसरे हफ्ते में सुनवाई के लिए shipping corporation of India को बुला सकता है, क्योंकि शेयर होल्डर्स अप्रूवल ऑलरेडी हो चुके हैं, लेंडर्स से भी shipping corporation of India को अप्रूवल मिल चुका है, आरओसी ने भी अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी है। तो अब उम्मीद की जा रही है कि जो फाइनल हेयरिंग है वो नवंबर के दूसरे हफ्ते में हो सकती है। इस हेयरिंग के बाद यदि इस फाइनल हेयरिंग में एक ऑब्जर्वेशन लेटर इशू हो सकता है, उसके उसके 15 से 20 दिन के अंदर रिटर्न ऑर्डर पास हो जाएगा। इस रिटर्न ऑर्डर के पास होने के बाद जिस तरीके से अभी आज देखा हमने एनएमडीसी के अंदर डीमर्ज वाली एंटिटी ट्रेड करनी स्टार्ट हो जाएगी, वैसे ही ex date shipping corporation of India के लिए आ, आ जाएगी। तो उम्मीद की ये की जा रही है कि जो भी रेगुलेटरी अप्रूवल्स हैं, जो भी रेगुलेटर के हिसाब से जो जो रिकमेंड जो जो चीज़ें चाहिए वो जनवरी के पहले हफ्ते तक कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि 45 दिन का समय फिर लगता है एक फाइनल अप्रूवल के बाद। तो पहला नवंबर के दूसरे हफ्ते में फाइनल ऑब्जर्वेशन लेटर इशू हो जाएगा, उसका रिटर्न ऑर्डर उससे 15 दिन बाद हम उम्मीद कर रहे हैं, तो दिसंबर के पहले वीक तक वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके 45 दिन के अंदर जो डीमर्ज एंटिटी है उसकी Trading स्टार्ट हो जाएगी।